अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं एकदम मज़ेदार चटपटे से भैया जी स्टाइल चना चाट। अगर आपने रमज़ान में चने नहीं बनाए तो फिर बनाया क्या है? तो चलिए बनाते हैं आज की एकदम मज़ेदार रेसिपी चना चाट, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चना चाट बनाते हैं आज के। चलिए, ये है एक कप काले चने कहिए, ब्राउन चने कहिए, मैं तो ब्राउन चने ही कहती हूँ। इसे मैंने दो तीन पानी से धो के साफ पानी में कल रात को भिगाने रख दिया था और आप देख सकते हैं कितने फूल चुके हैं माशाल्लाह। अब क्या कीजिए, इसके आप पानी नितार कर इसे कुकर के अंदर डाल दीजिए। इसके साथ साथ एक कप पानी डाल दीजिए और आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डालकर और ढक्कन लगा दीजिए इसका कुकर का। और तकरीबन मैं फास्ट आंच पर एक सीटी खिला रही हूँ। जब एक सीटी हो जाएगी तो मीडियम आंच करके छः सात सीटी खिला लीजिए और चूल्हा कर दीजिए बंद। जब चूल्हा आप कर दे बंद तो उसके बाद कम्प्लीटली ठंडा हो जाने दीजिए, खोलकर चेक कर लीजिए। जब आप देखें कि पूरी तरीके से गल चुका है तो परफेक्टली आगे शुरू कर लीजिए अपना प्रोसीजर। लेकिन अगर आपको लगे कि गला नहीं है तो आप फिर से इसे ढक कर एक दो सीटी खिलाने रख दीजिए। चलिए मेरा परफेक्टली हो चुका है। फ्राई पैन के अंदर चूल्हा चालू कर दीजिए उसका। थोड़ा सा तेल एक दो टेबलस्पून जितना डालिए, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डालकर उसे तड़तड़ा जाने दीजिए। जब ज़ीरा तड़तड़ा जाए तो हमारे जो सारे जो चने हैं, थोड़ा बहुत पानी जो है उसी के साथ सारे डाल दीजिए, कोई बात नहीं। और इसे स्लो कर दीजिए सबसे पहले तो। इसी में हम मसाले डाल देते हैं। तो इसमें डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, थ्री फोर्थ या आधा छोटा चाय का चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, चूल्हा मीडियम आंच करके भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक मसाला भून नहीं जाता और आप देखेंगे कि ये ड्राई आउट भी हो जाता है, तब तक इसे भूनते रहिए मीडियम आंच पर। ये देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं हल्का हल्का चिटका हुआ मसाला लग रहा है तो मैं इसे कर देती हूँ बंद। आप चाहें तो पूरी तरीके से भी इसे ड्राई कर सकते हैं। ये देख सकते हैं लगा लगा सा मसाला है, चिटका चिटका सा, तो मैंने चूल्हा कर दिया बंद और इसे ठंडा हो जाने दीजिए। तब तक ये प्याज बता देती हूँ मैं आपको, दो मीडियम साइज़ की है, ये बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया है, यह एक हरी मिर्ची बारीक कटी हुई है और ये एक नींबू है, एक टमाटर है, ये बिज्जे निकाल कर बारीक कटे हुए हैं, ये एक आलू है मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ और ये है हरी चटनी। हरी चटनी ऑप्शनल है। ये तब तक आप जब तक वो ठंडा हो रहा है ये सारी प्रिपरेशन कर लीजिए। चलिए चने रूम टेम्परेचर पे आ गए हैं तो एक प्याले के अंदर डाल दीजिए सारे मसाले के साथ। जो भी बर्तन के अंदर मसाला लगा हो वो सारा पोंछ के ले लीजिएगा, कोई भी चीज़ वेस्ट मत कीजिए। इसके साथ साथ अब आप चाहें तो एक मीडियम साइज़ की प्याज छुंदा काट कर डाल सकते हैं। मुझे प्याज का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैंने डेढ़ डाली है, बाकी की रहने दी आपने देखा। अब ये पूरा एक टमाटर मैंने डाला है, एक हरी मिर्च और थोड़ी सी कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। ये एक आलू मीडियम साइज़ का मैंने बॉईल करके काट कर रखा है, ये भी मैं डाल देती हूँ। अब नमक आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काला नमक डाल रही हूँ। सादा नमक आप चाहें पहले टेस्ट कर लीजिएगा फिर डालिएगा। अब ये है वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर और यहाँ पर मैं एक से डेढ़ टेबलस्पून जितना हरी चटनी फ्रेशली मैंने प्रिपेयर की है वो डाल देती हूँ। ये डालेंगे तो बहुत अच्छा मज़ेदार सा फ्लेवर आता है। वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए और आधा नींबू का रस निचोड़ कर डाल दीजिए और सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैंने सादा नमक नहीं डाला है, आपने देखा, क्योंकि चने में नमक मैंने डाला था तो मैंने अभी ये काला नमक डाला है और मुझे परफेक्ट लग रहा है टेस्ट। तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, टेस्ट लगे कम कुछ तो एडजस्ट कर लीजिए, आपको नींबू कम लगे, नींबू का खट्टापन तो वो एडजस्ट कर लीजिए और ऊपर से डाल दीजिएगा। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और मज़ेदार सा सर्व कीजिए। अच्छा, ये चटपटा सा होता है, ये चाट है, चने का चाट, तो आपने पता है कि ये चटपटा होता है। उसके लिए मैंने यहाँ एक हरी मिर्ची डाली है। यूजुअली मैं हरी मिर्चियाँ इस्तेमाल नहीं करती हूँ, लेकिन चटपटा करने के लिए यहाँ हरी मिर्चियाँ डाली है। अच्छा, लाल मिर्ची जो मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, यूजुअली कश्मीरी लाल मिर्च डालते नहीं है, हाँ, जो सादी वाली लाल मिर्च आती है स्पाइसी वाली वो डालते हैं, तो वो अगर आप डाल रहे हैं तो कम ही डालिएगा, वन फोर्थ या आधा छोटा चाय का चम्मच ही डालिएगा। और अगर आपको लग रहा है कि वो red chilli powder डालने से बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो गया है तो आप जो हरी मिर्च है उसे स्किप कर सकते हैं। ये पूरा जो मिज़ान है स्पाइस का वो आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। हाँ, अब वो भैया जी लोग जो पत्ते <laughs> वाली जो कटोरियाँ देते हैं उसकी जो पत्ते की, उसमें आप डालकर सर्व करें, एकदम ऑथेंटिक लगेगा। लेकिन मैं यहाँ डिश के अंदर सर्व कर रही हूँ। थोड़ी सी ऊपर से फिर से मैंने कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दिया है। थोड़ा सा नींबू साइड पर रख दीजिए, जिसे डालकर खाना है वो खाए। और ये बन गया हमारा बढ़िया सा चना चाट, मज़ेदार सा एकदम भैया जी स्टाइल में। तो इसे सर्व कीजिएगा। इसी तरीके से मैंने खूब सारी रमज़ान की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। हरी चटनी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।